नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। पश्चिम बंगाल में दूसरे चरण की वोटिंग के बीच हुआ जबरदस्त हंगामा। ममता बनर्जी बोली, बिहार और यूपी वाले लगा रहे हैं नारे, सही से नहीं हो रहा है मतदान। जी हां, पश्चिम बंगाल में गुरुवार को दूसरे चरण के लिए मतदान जारी है। इस बीच सीएम ममता बनर्जी नंदीग्राम में जायजा लेने पहुंची। नंदीग्राम के गोकुल नगर बूथ पर ममता बनर्जी के आते ही हंगामा शुरू हो गया। इस पर ममता बनर्जी ने कहा कि नारे लगाने वाले लोग बाहरी हैं, ये बिहार और यूपी से आए हैं। ममता बनर्जी ने आरोप लगाया कि सही मतदान नहीं हो रहा है, बाहरी लोग स्थानीय लोगों को मतदान करने से रोक रहे हैं। ममता बनर्जी ने इस संबंध में राज्यपाल से भी फोन पर बात की। आपको बता दें कि नंदीग्राम समेत कुल 30 विधानसभा सीटों पर बंगाल में मतदान हो रहा है। ममता बनर्जी ने राज्यपाल जगदीप धनखड़ को फोन किया और कहा कि बंगाल में निष्पक्ष चुनाव कराए जाएं। ममता बनर्जी की शिकायत के बाद राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने ट्वीट किया कि राज्यपाल ने कहा कि ममता बनर्जी ने एक चिंता व्यक्त की है, मैंने उन्हें सही एक्शन का भरोसा दिया है। उम्मीद है कि सही भावना से काम किया जाएगा ताकि लोकतंत्र आगे बढ़े। PM Modi ने कहा, दो मई के बाद बंगाल में भाजपा की बनेगी सरकार, असली परिवर्तन बस एक महीने दूर। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi ने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर जमकर हमला बोला और दावा किया कि दो मई के बाद राज्य में भाजपा की सरकार बनेगी और उनके पार्टी की सीटों की संख्या 200 के पार चली जाएगी। एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि पहले चरण के मतदान के बाद तृणमूल कांग्रेस अध्यक्ष की बौखलाहट और बढ़ गई है। जय श्री राम के नारे के आह्वान और दुर्गा विसर्जन से उन्हें पहले ही परेशानी थी, अब उन्हें तिलक और भगवा वस्त्र से भी दिक्कत होने लगी है तथा उनके लोग चोटी रखने वालों को राक्षस कह रहे हैं। पश्चिम बंगाल में असली परिवर्तन बस एक महीने दूर है। भाजपा की जीत का आंकड़ा 200 के पार भी जाएगा। उत्तराखंड सरकार ने हरिद्वार में कुंभ मेले के लिए जारी की एसओपी। जी हां, हरिद्वार में कुंभ मेले की भव्य शुरुआत हो गई है। कुंभ मेला 1 अप्रैल से शुरू होकर 30 अप्रैल तक चलने वाला है। आपको बता दें कि इतिहास में पहली बार कोरोना महामारी के चलते कुंभ मेला सिर्फ एक महीने के लिए आयोजित किया गया है। इस बीच हरिद्वार में कुंभ मेले के दौरान बीमारी के प्रसार को रोकने के लिए नई मानक संचालन प्रक्रिया यानी एसओपी जारी की गई है। हरिद्वार में गंगा के तट पर महाकुंभ का समापन 30 अप्रैल को होगा।
इससे पहले 12, 14 और 27 अप्रैल को तीन शाही स्नान होंगे। कुंभ के दौरान कोरोना के बिगड़ते हुए हालातों को संभालने के लिए सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है। ये गाइडलाइन 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक लागू रहेंगी। उत्तराखंड सरकार ने कुंभ में 2021 हरिद्वार कुंभ मेले के लिए संशोधित एसओपी जारी की है। मिली जानकारी के अनुसार कुंभ मेले में लोगों को कोविड 19 सुरक्षा प्रोटोकॉल का उल्लंघन करते हुए पाए जाने के बाद नई एसओपी की घोषणा की गई है। हरिद्वार आने वाले हर व्यक्ति को आरटीपीसीआर टेस्ट निगेटिव रिपोर्ट दिखानी होगी, यह अनिवार्य है। यह रिपोर्ट बहत्तर घंटे से अधिक पुरानी नहीं होनी चाहिए। सभी को हर समय सार्वजनिक स्थानों पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा और मास्क पहनना होगा। उत्तराखंड के सभी एंट्री पॉइंट्स पर कोविड 19 टेस्टिंग बूथ होंगे। सिद्धारमैया ने राज्यपाल से येदियुरप्पा को बर्खास्त करने, राष्ट्रपति शासन लगाने का किया अनुरोध। जी हां, आपको बता दें कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा के खिलाफ वरिष्ठ मंत्री एस ईश्वरप्पा द्वारा लगाए गए आरोपों को गंभीर बताते हुए विपक्ष के नेता सिद्धारमैया ने राज्यपाल से इस मुद्दे पर हस्तक्षेप करने का अनुरोध किया है और राष्ट्रपति शासन लागू करने की सिफारिश की है। वरिष्ठ कांग्रेस नेता ने मंत्री को बर्खास्त करने की भी मांग की। येदियुरप्पा मंत्रिमंडल में ग्रामीण विकास मंत्री ईश्वरप्पा ने मुख्यमंत्री के खिलाफ राज्यपाल से शिकायत की थी। उन्होंने मुख्यमंत्री पर उनके विभाग के मामलों में प्रत्यक्ष तौर पर हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया था। उन्होंने राज्यपाल वजुभाई वाला से मुलाकात की और मुख्यमंत्री की गंभीर खामियों तथा प्रशासन के उनके निरंकुश तरीके को लेकर पाँच पृष्ठों का पत्र सौंपा था। अप्रैल में एक भी दिन नहीं रुकेगा कोरोना वैक्सीनेशन का काम, सरकार ने जारी किया आदेश। जी हां, अप्रैल महीने में एक दिन भी कोरोना महामारी की रोकथाम में वैक्सीन लगाने का काम नहीं रुकेगा। एक आदेश में कहा गया है कि सभी सार्वजनिक और निजी कोविड 19 वैक्सीनेशन सेंटर पर अप्रैल के सभी दिनों में वैक्सीनेशन किया जाएगा। यहां तक कि हॉलीडे के दिन भी वैक्सीनेशन सेंटर चालू रहेंगे। आपको बता दें कि भारत में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के बहत्तर हज़ार तीन सौ तीस नए मामले सामने आने के बाद कुल पॉजिटिव मामलों की संख्या एक करोड़ बाईस लाख इक्कीस हज़ार छः सौ पैंसठ हो गई है, जबकि चार सौ उनसठ लोगों की इस दौरान जान चली गई है, जिसके कारण कुल एक लाख बासठ हज़ार नौ सौ सत्ताईस लोगों की जान चली गई है। देश में सक्रिय मामलों की कुल संख्या पाँच लाख चौरासी हज़ार पचपन है और डिस्चार्ज हुए मामलों की कुल संख्या एक करोड़ चौदह लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ तिरासी है। महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, पंजाब, केरल, तमिलनाडु, गुजरात और मध्य प्रदेश में तेजी से संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं।